दोस्तो मा बनना हर इस्त्री के लिए जीवन का सबसे सुकद अहसास होता है लेकिन कई बार हमारी आद दे गर्व ठहरने में बादा उत्त्य पन्न करती है दोस्तो इस्त्री पुरुस का सम्मंद सही समय पे नहीं बनने के कार कभी कभी वे संतान सुक के अवाव में रहते हैं संतान प्राप्ति होने के लिए इस्त्री और पुरुस के बीच में संबंद बनना ही सिर्फ जरूरी नहीं है बलकि यह सही समी पर बने यह भी जरूरी है तो दोस्तो आएए देखे कि कहीं आप भी इसी आदतों के सिकार तो नहीं है जो आपको संतान सुक पाने में रोक रहे हैं आए जानते हैं आप असानी से कैसे गर्वती हो सकती है दोस्तो इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे पॉइंट बताएंगी जो इस्त्री और पूरुस को संबंद बनाते समय ध्यान रखने है दोस्तो पहला पीरियड सुरू होने वाले दिन से चौथी रात से सोलवी रात तक में सेक्स करने से गर्व ठहने की समभावना जादा होती है इसके अलावा तनाव मुठ यारी टेंसन फ्री रहना गर्व के लिए बहुत जरूरी है और साधी के तुरंद बाद गर्व ठहने की समभावना सबसे जादा होती है तीस साल से कम उम्रिकी महिलाओं में गर्व ठहने में दिक्कत नहीं होती है पीरियड आने में 12-16 दिन पहले की अवदी को ओविलीशन पीरियड कहते हैं ओविलीशन पीरियड के दौरान सेक्स करने से गर्व ठहने की समभावना बढ़ जाती है योनी श्रप गाड़ा और चिपचिपा हो जाता है सेक्स करने की एक्षा होती है खाना परियाप्त मात्रा में खाएं नकाम नजादा इससे स्पॉम की कॉलिटी बढ़ जाती है दोस्तों इसके अलावा नियमित वयाम करें और सरीर को एक्टिव रखें दोस्तों स्पॉम एक्ष से सही तरीके से मीट करें इसके लिए सेक्स के लिए सही पोजीशन होना भी अतियावश्यक होता है पुरुस को हमेशा इस्त्री के ऊपर रहकर ही सेक्स करना चाहिए इससे महिलाओं की गर्भती होने के चांसे बढ़ जाते हैं गर्भती होने के लिए सही अहाल लेना भी बॉडी के लिए बहुत जरूरी होता है इसके लिए प्रोटीन और विटामिन युक्त भोजन करें पल, सबजिया, दाल, साग, इत्यादी का खाने में ज़्यादा प्रयोग करें दोस्तों इसके आलावा एक ही दिन में दो-तीन बार सारिडिक संबंद बनाए इससे महिलाओं में करबती होने की संबावना बढ़ जाती है दोस्तों अगर आपको मेरी बनाए वीडियो पसंद आती है तो सबस्क्राइब करिए मेरे चैनल को और प्रस करिए बैल आइकन की बटन